Friends, welcome back to our YouTube channel Medical and Nurses Hub. तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे M P N H M का जो पेपर होने वाला है उसके बारे में। तो एमपी में एन एच एम के तहत जो मध्य प्रदेश में A N M, lab technician और स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, तो उसको लेके एक न्यू अपडेट आई है। तो आपको सैम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर एन एच एम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया हुआ है सैम्स की। तो देखिए, फर्स्ट पेज ही ओपन करेंगे हम। तो न्यू अपडेट आई है जिसमें आपका शेड्यूल रखा गया है ऑनलाइन रिटन टेस्ट के लिए। आपकी एग्ज़ाम डेट है जो आ गई है, ये रही यहाँ पर। स्टाफ नर्स और ए एन एम के लिए बस डेट अभी आई है, Lab technician के लिए डेट नहीं दी गई है। तो एक ही यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको स्टाफ नर्स का जो पेपर होने वाला है आपका दो शिफ्ट में पेपर होगा और जो ए एन एम का पेपर है वो ओनली सिंगल शिफ्ट में पेपर होगा आपका। तो यहाँ पर क्या डेट है, इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस, thirty first July two thousand twenty one in two shift. तो मे बी और कंफर्म है कि ये पेपर आपका भी हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी तीन चार महीने हो गए हैं कि ये डिले होते जा रहा है, फिर आपकी क्वेरी सॉल्व हो रही है, किसी का status pending, all over thing. But अभी यहाँ पर सैम्स ने और एन एच एम ने जो डेट रिलीज़ की है तो कहा गया है कि इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को दो शिफ्ट में आपका पेपर होगा। शिफ्ट वन रहेगी जो कि दस बजे से लेके बारह बजे तक की दो घंटे की, शिफ्ट सेकंड रहेगी तीन बजे से लेके पाँच बजे तक की। और यहाँ पर साथ ही साथ ए एन एम की डेट भी रखी गई इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस। शिफ्ट सेकंड में इसका पेपर होगा, एक ही शिफ्ट में पेपर होना है ए एन एम वालों का, तीन बजे से लेके पाँच बजे तक। तो आपके लिए नोटिफिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिन भी लोगों ने स्पेशली फॉर्म फिलअप किया हुआ है और जिनका स्टेटस पेंडिंग में है, आप लोग अपना जो करेक्शन कर चुके हैं तो आपको वेट करना होगा, क्योंकि कहा गया है कि आपको वेट करने के लिए ही कहा गया है। और जो भी लोग एलिजिबल हैं उनको सात दिन पहले है जो ऑनलाइन रिटर्न टेस्ट के सात दिन पहले आपका एडमिट कार्ड ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, सैम्स की वेबसाइट से। मॉक टेस्ट की लिंक है जो एग्जाम के पाँच दिन पहले है, जो C B T बेस्ड test होना है क्योंकि आपका, तो उसके लिए आपको पाँच दिन पहले लिंक है जो एक्टिवेट कर दी जाएगी। तो यहाँ पे हम बात करेंगे अब सिलेबस की कि आपको पेपर में क्या पूछा जाना है और क्या चीज़ें रहेंगी। तो जिन लोगों ने करेक्शन कर दिया है तो उनके लिए यहाँ पर कहा गया है कि इक्कीस जुलाई तक आप लोग वेट कीजिए। आपकी जो डेट है वो क्या है, थर्टी फर्स्ट जुलाई, बट आप लोग को वेट करना होगा जिन भी लोगों का स्टेटस पेंडिंग में रहा हो और आप लोगों ने करेक्शन कर दिया है, आज ही लास्ट डेट है रात के ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक। तो यदि अभी तक नहीं किया है तो आप कर दें। Then आपको इक्कीस जुलाई तक वेट करना होगा। इक्कीस जुलाई तक आपका है जो अपडेट दे दिया जाएगा, आप एलिजिबल हैं या नहीं। और एग्जाम के सात दिन पहले आप अपना है जो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ये एडमिट कार्ड। अब बात करेंगे हम सिलेबस की, तो यहाँ पे आपको सिलेबस है जो इजीली अवेलेबल है। आप लोगों ने क्योंकि अभी तक सिलेबस ही चेक नहीं किया है कि आपका सिलेबस क्या रहने वाला है, ऑलरेडी मैं आपको बता भी चुकी हूँ कि आपका सिलेबस क्या रहेगा। तो यहाँ पे आप जब नीचे की तरफ स्क्रीन को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर ये रहा, और सिलेबस के साथ इन्होंने कहा है, जब एग्ज़ाम सिलेबस के साथ साथ इन्होंने ये भी कहा था कि पहले चौबीस मार्च से छब्बीस मार्च तक निर्धारित की गई थी एग्ज़ाम डेट आपकी, फिर कहा था कि जल्दी अपडेट कर दी जाएगी, तो अभी एट प्रेजेंट अपडेट कर दी गई है। सिलेबस ये रहा। तो इन्होंने इस नोट को बस यहाँ पर आप एक चीज़ ऑब्जर्व कीजिए, यहाँ पर ये बस क्यों लिखा सिलेबस शेड्यूल में, तो शेड्यूल में अंतर है क्योंकि शेड्यूल आपका एग्ज़ाम शेड्यूल थर्टी फर्स्ट जुलाई कर दिया गया है, पहले चौबीस से छब्बीस मार्च था, अब क्या है, तो इसीलिए सिलेबस सेम रहेगा आपका, कोई भी चेंजेस नहीं है सिलेबस में। तो आप यही सिलेबस फॉलो करके अपनी तैयारी कीजिए क्योंकि आपके पास ओनली फिफ्टीन डेज रिमेनिंग है। सत्तर परसेंट आपके नर्सिंग से क्वेश्चन आएंगे, थर्टी परसेंट है लॉजिकल रीजनिंग जिसमें जी के जी ए बाकी चीज़ें है जो कंबाइंड रहेंगी। और तब भी आपको कोई भी क्वेरीज हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि ऑलमोस्ट सभी के आंसर दे पाऊँ, बट जिनके इनकेस नहीं हो पाते हैं तो आप लोग यूट्यूब में यहीं पर अपडेट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर भी आपको अपडेट देती रहूँगी। Thank you for watching us, bye bye.